narayan narayan. हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel को और बेल आइकन पर क्लिक करें। narayan narayan.
narayan narayan.
आपने जीवन में अब तक बहुत सारी चीज़ें देखी है। अ, एक कोई लाइफ लेसन ऐसा जो आप हमारे ऑडियंस के साथ में भी शेयर करना चाहोगे कि जीवन से क्या सीख सकते हैं हम खुद के?
ये कहूँगी कि जीवन हमें कदम कदम पर सिखाता है, यदि आप सीखना चाहते तो।
हम्म।
कोई भी घटना हमारे जीवन में घटती घटित होती है, जब अच्छी घटना घटित होती है वी आर वेरी हैप्पी, है ना, खुश रहते हैं, दूसरों से शेयर भी करते हैं, चर्चा करते हैं और बहुत समय तक वो हमारे दिमाग में रहता भी है।
हम्म।
लेकिन यदि कुछ मन के विपरीत घटित हुआ, हम आहत हुए, उन चीज़ों को लेना, फिर मन में बसाए रखना, उसमें से कैसे बाहर निकलना है, ये ज़रूर हमने अपने जीवन में सीखा।
जी।
क्योंकि ये आपकी भाषा में यदि हम कहें तो हमारा जीवन जो भी आपको दिख रहा है, आसान सा जगमगाहट दिख रही है, वैसा नहीं था। शुरू से जीवन में आप कह सकते हैं स्ट्रगल रहा है, पर हमको वो स्ट्रगल है ऐसा महसूस नहीं हुआ, क्योंकि मन में किंतु परंतु नहीं था।
हम्म। हम्म। जी।
तो जीवन आसानी से निकलता चला गया और हर वक्त हम जीवन से कुछ न कुछ सीखते चले गए।
हम्म।
और अभी भी ऐसा, अगर कभी ऐसा होता है कि मन के अनुकूल नहीं होता है, तो हम उसमें देखते हैं कि ये परिस्थिति मुझे क्या संदेश देने के लिए आई है, बजाय आहत होने के। आत्मचिंतन करते हैं, यदि जीवन में घटित हुआ तो क्यों हुआ। और दूसरा, हम लोग शब्दों पर बहुत फोकस करते हैं।
हम्म।
जैसे कई लोग विचारों पर करते हैं कि अपने विचार आपको पॉजिटिव रखने चाहिए, निगेटिव मत सोचो, गलत मत सोचो, अच्छा सोचो, अच्छा सोचो। हम लोग जिस पर प्रवचन देते हैं narayan reiki, जिस पर बेस्ड नारायण शास्त्र पर, नारायण शास्त्र शब्दों पर बहुत फोकस देता है। अब विचार देखो मेरे भीतर क्या चल रहे हैं आप नहीं पकड़ पाओगे, मैं क्या सोच रही हूँ आप कैच नहीं कर पाओगे, है ना।
हम्म।
लेकिन मैं क्या बोल रही हूँ, कौन से शब्दों का उच्चारण कर रही हूँ, वो आप पकड़ सकते हैं।
हम्म। जी।
उससे आप आहत भी हो सकते हैं, आप खुश भी हो सकते हैं। हम लोग ताकत के शब्दों, शब्दों की ताकत को ज़्यादा प्राथमिकता देते हैं।
हम्म।
तो अगर ऐसा कुछ घटित हुआ कि मुझे मेरे मन के प्रतिकूल हुआ, तो सबसे पहले मैं आत्मचिंतन ये करती हूँ कि मेरी वाणी से ऐसा कोई शब्द निकला है क्या जिसकी वजह से इन परिस्थितियों का निर्माण हुआ, या मेरे से ऐसा कोई कर्म हुआ है जिसकी वजह से ये सामने आया है।
हम्म।
मैंने कुछ किया है उसके, क्योंकि क्रिया करते हैं तो प्रतिक्रिया आना निश्चित है, है ना, उसी उसी अनुसार।
जी। ओके। आपने कहा शब्दों में बहुत अ, शक्ति होती है, ताकत होती है।
ताकत है, ताकत है, हाँ।
ये किस तरह से, इसे मैं चाहूँगा थोड़ा आप और एक्सप्लेन करिए कि क्योंकि बहुत से बार ऐसे होता है ना, हम इंसान हैं, इंसान की लाइफ में कितनी सारी चीज़ें हो रही है, कोई टेंशन में है, कोई गुस्से में है, और कभी कभार हम बिना सोचे समझे कुछ कह देते हैं।
हम्म।
क्या उन शब्दों में भी उतनी ही शक्ति होती है जितना हम जो सोच समझ के कहते हैं उसमें?
आपके मुख से निकला शब्द है ना, हाँ, आपने प्रेम से बोला, गुस्से से बोला, मजाक में बोला, सीरियसली बोला, रैंडमली बोल दिया, किसी भी अवस्था में बोला, वो ब्रह्मांड में गया, वो फलित होगा, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोग मजाक में देखो, अक्सर जब आप मजाक करते हो ना, उस वक्त आपके मुख से गलत शब्द बहुत, जो बहुत बोलता है, जो बहुत मजाक करता है, किसी का स्वभाव है, उसका आप देखिए उसके मुंह से अक्सर गलत शब्द निकलने की संभावना रहती ही रहती है।
हम्म। जी।
अब वो ब्रह्मांड में चले गए, राइट है ना।
हम्म।
हर हर शब्द फलित होता है, but it may take little time also. जैसे उसने डाला, मुँह से निकला, बीज गया, है ना।
हम्म।
अब पर जब आप खाद पानी डालेंगे पुनः पुनः और यदि दूसरे नकारात्मक शब्दों का उच्चारण करते हैं तो आप उस पर खाद पानी डालते हैं, राइट, फिर वो फलित होकर आपके सामने आ जाता है।
राइट। हम्म। ओके। तो हर शब्द में एक एनर्जी है।
हर हर शब्द में एनर्जी है। हम तो कहते हैं कि हर एक शब्द मंत्र है, मंत्र है, यदि सुनने वाले को अच्छा महसूस करवाता है तो, किसी को फ़ायदा देता है तो वही शब्द।
हम्म। हम्म।
ज़रूरी नहीं है कि राम राम या गायत्री मंत्र हमने उच्चारण किया तो वही मंत्र है ना, वो मंत्र हैं, पर आपके कहे शब्द भी मंत्र बन जाते हैं यदि किसी को राहत दिलवाते हैं तो।
हम्म। हम्म। जी।